सिरीज चन्दी सेखर दो मिनट्ट दो मिनट्ट दो मिनट्ट को क्या आन को अब बोले माने सभापती जी आखरी तक कर दिया आपने वैदो साड़े तीन घंटे से निजार कर आपको आउसर मिल गया प्रिम चेर पे बैठो आउसर ना मिले ये तो फिर ये तो बहुत सबसे पहले तो मैं पैरिस ओलंपिक खेलों में जाने वाले सभी खिलाडियों को आपके माद्यम से सदन के माद्यम से बढ़ाई देता हूँ मंगल काम नाए करता हूँ और सरकार का ध्यान में इस तरफ आकरसित करता हूँ कि अनुसुद जाती जन जाती और पिछले वर्क के खिलाडियों के प्रतिन इत्तुपे उनको ध्यान देना चाहिए हम ग्रामिन अंचल से आते हैं ग्रामिन शेत्रों में ना तो स्टेडियम है ना स्पोर्ट कॉलीज है ना उनिवस्टिया है और करती बागा कोई मौली नहीं है सर हम खुद अच्छे खिलाड़ी थे मगर अवसरी नहीं मिला अब यहाने में भी बहुत समय लगा सड़कों प तो सभापती जी मैं आपके माध्यम से सरकार से जानना भी चाहता हूं कि गरामिन अंचल और सेस्टी ओबीसी के प्रतितों बढ़ाने के लिए क्या कदम उठाए गए तथा इस संबंद में कुल कितनी धंडासी आउंटित की गई है और कितनी धंडासी आउंटित करने का प प्रियाब प्रसिक्षन के लिए सरकार दोर अलग से कोई प्रसिक्षन केंद्र अस्थापित किया गया है या किये जाने का प्रस्ताव उख खेलों में अलग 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 प्रदाव में उख सेनी के कुल कितने खिलाडियों को भेजे जाने का प्रस्ताव है तता इन सब खिल प्रवाइब लेक्राइब तो सबसे पहले उसकी जाती सर्च की गई थी और वंदना कटारिया कैसी बच्ची है हमारे उसको कि घर के बाद जो है सर उसको बिज़त करने का प्रयाज किया गया सासा सर साक्सी और विनेश के साथ क्या हुआ यह भी हम लोग नहीं भूलें सर मेरा मानना यह है आप दादा आप बीचे नतिंग बिल गो ऑन रिकार्ट मैं नगीना शारनपूर सर मैं उदर जहां मैं उस खेट उस छेत्र में मैं गाउं में जाता हूं बहुत प्रतिबाएं सर लेकिन अवसर नहीं है मेरा आप से आग रहे है आपके मादिम सरकार से आग रहे कि वो देखे गाउं में परतिबाएं को कुछला ना जाए क्योंकि पक्सपात होता है सर इस पक्सकात को खतम किया जाए कब तक एक लववे का अंगुठा जो है सर कटता रहेगा अब तो हमें अवसर मिलने चाहिए यही मैं आप से कहना चाहत्माने बर और आपने मुझे निवाद करता हूं